इस चैनल का लक्षा आप लोगों का मनोरण्यम मात्र नहीं बलकि आप लोगों को उत्राखंड के बारे में जानकारी प्रदान करना भी है यह तो उत्राखंड राज्य अपनी प्राकृतिक सोंदर्य सांस्कृतिक धरोहर और धार्म विरासत के लिए पूरे संसार में प्रसिद्ध है यहाँ पर उचे उचे परवत जरने ताल बुग्याल नदिया अपनी प्राकृतिक छटा को बिखेरते हैं परंतु आज हम बात करेंगे यहाँ पर स्थित पंच भद्री, पंच केदार, पंच प्रयाग और चार धामों की सर्व प्रथम पंच भद्री में स्री बद्रिनात, स्री आदि बद्री, स्री प्रिद्ध बद्री, स्री योग ध्यान बद्री और भुष्य बद्री हैं ये सभी चमोली जनपद में स्थित है पंच केदारों में स्री केदारनात, स्री कलपेश्वर महादेव, स्री मदमहेश्वर महादेव, स्री रुद्रनात और स्री तुंगनात जी है तुंगनात जी उत्राखन के सबसे उचाई पर स्थित दंदिर है इन में से कुछ चमोली जन प्रयाग जनपद में हैं। बात करी पंच प्रयागों की प्रयाग अर्थात दो नदियों का संगम। देव प्रयाग यह अलग नंदा और भागी रथी नदी के संगम पर स्थित है। करण प्रयाग पिंडर और अलग नंदा का संगम करण प्रयाग में होता है। रुद्र प्रयाग नंदा किनी और अलग नंदा किनी का संगम नंद प्रयाग में होता है। विष्णु प्रयाग धोली वा विष्णु गंगाजी का संगम यहां पर विष्णु प्रयाग में होता है बात करें उत्राखंड के चार धामों में बद्रिनात चमूली जन्पद में केधारनात रुद्र प्रयाग में गंगोत्री उत्तरकाशी में और यमनोत्री उत्तरकाश में स्थित हैं तो आप सभी सुनने वाले स्रोताओं से मेरा निवेदन है ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी